अगर आप एक Android यूज़र हो एंड रिसेंटली आपने अगर iPhone लिया है तो WhatsApp ट्रांसफ़र करने का ट्राई किया क्या? नहीं हुआ ना? तो चलो आज मैं दो मेथड्स बताता हूँ जिससे आप सिर्फ एक क्लिक में अपने पूरे के पूरे Android के WhatsApp मैसेजेस को, डॉक्यूमेंट्स को एंड जो भी फोटोज़ वीडियोज़ है सभी को Android से iPhone में ट्रांसफ़र कर सकते हो। पहले मेथड में हम यूज करने वाले हैं Mobiletrans सॉफ्टवेयर। इस सॉफ्टवेयर में ढेर सारे फीचर्स हैं। इस सॉफ्टवेयर की हेल्प से आप अपने Phone के WhatsApp को ट्रांसफ़र कर पाओगे। अगर पूरे Phone के डाटा को ही ट्रांसफ़र करना है लाइक फ़ोटोज़, वीडियोज़, कॉन्टैक्ट्स, तो वो भी हो जाएगा। डाटा को बैकअप करना है उसकी भी सुविधा दी गई है। अब बैकअप करोगे तो रिस्टोर करने का भी मन करेगा तो वो भी बड़े ही आराम से कर पाओगे। WhatsApp ट्रांसफ़र के अंदर जाने पे पता चलता है कि यहाँ पे आप सिर्फ WhatsApp ही नहीं, WhatsApp business, Line, Viber, Kik, WeChat सभी को ट्रांसफ़र कर सकते हो। हमें तो WhatsApp को ट्रांसफ़र करना है तो करते हैं। फिर हम जाएंगे ट्रांसफ़र WhatsApp मैसेजेस में। इधर सोर्स में हमें कनेक्ट करना होगा अपना Android. फिर किस ब्रांड का डिवाइस है वो सिलेक्ट कर लेना। इधर आपको स्टेप्स बताए जाएंगे कि आपको अपने Phone में डेवलपर ऑप्शन कैसे इनेबल करना है। अपनी Phone की सेटिंग्स में जाके अबाउट Phone में जाना, then build number पे सेवन टाइम्स टैप करना और बस आप बन जाओगे अपने Phone के डेवलपर। फिर बैक करके एडिशनल सेटिंग्स में जाना, इधर मिलेगा डेवलपर ऑप्शंस, यहाँ पे यूएसबी डिबगिंग को खोज के इनेबल कर देना। एक पॉपअप आएगा ये, तो इसे अलाउ कर देना। तो बस Android डिवाइस हो चुका है कनेक्ट। अब यूएसबी के थ्रू iPhone को भी कर लेना है कनेक्ट। यहाँ पे आपको लिखा आएगा कि WhatsApp का क्या-क्या ट्रांसफ़र होने वाला है। Messages, group messages, system notifications, photos, videos, documents and others, सभी चीज़ें ट्रांसफ़र हो जाने वाली हैं। तो बस अब दबाओ स्टार्ट बटन, फिर थोड़ा टाइम लगेगा और योर iPhone रिस्टोर कंप्लीटेड लिखा आएगा। इसका सीधा मतलब ये हुआ कि Android का WhatsApp iPhone में ट्रांसफ़र हो चुका है। जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि हम यहाँ पे दो मेथड्स के बारे में बात करेंगे, तो पहला मेथड तो हमने जान लिया। दूसरे मेथड में हम एक Android ऐप यूज़ करने वाले हैं जो कि है Wutsapper. इस ऐप के थ्रू आपको ट्रांसफ़र करना है तो यहाँ पे दो मेथड्स हैं। पहला ये कि आप ओटीजी के थ्रू iPhone और Android को एक दूसरे से कनेक्ट करो, या फिर आप यूएसबी केबल के थ्रू दोनों Phone को पीसी से कनेक्ट कर लो। Then आपको अपने Phone के WhatsApp का आपको बैकअप क्रिएट करना होगा। बैकअप क्रिएट कैसे करना है वो देखने के लिए आप ये वीडियो ट्यूटोरियल देख सकते हो। इसके लिए अपना WhatsApp खोलना, सेटिंग्स में जाना, चैट्स में जाके चैट बैकअप में जाना और बैकअप बटन पे क्लिक कर देना। Then अगले पेज पे यहाँ पे WhatsApp नंबर एंटर करना होगा। Phone पे जो ओटीपी आएगा वो डाल के वेरीफाई कर देना।
फिर कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। इसके बाद iPhone को Android से ओटीजी के थ्रू कनेक्ट कर लेना या Android एंड iPhone को एक पीसी से कनेक्ट कर लेना और then ये स्टार्ट हो जाएगा। फिर WhatsApp सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो जाएगा। सो या ये थे दो मेथड WhatsApp को सक्सेसफुली Android से iPhone में ट्रांसफ़र करने के। अगर आपको इन टूल्स में इंटरेस्ट है, अगर आप Android से iPhone में WhatsApp ट्रांसफ़र करना चाहते हो तो आप दोनों में से किसी भी टूल को परचेज कर सकते हो। लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। एंड उसके साथ ही अगर आपका कोई दोस्त है जिसने नया नया iPhone खरीदा है, Android से उसे iPhone पे शिफ्ट होना है और उसे WhatsApp को मूव करना है, then आप उससे ये वीडियो शेयर कर सकते हो। सो मैं बना मिलता हूँ अगली कमाल के वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।